हेलो दोस्तों, तो फिर से आपका स्वागत है स्पीक वेल के एक नए ग्रामर के सेशन में। और अब हम करेंगे Pronoun. Pronoun यानी सर्वनाम। Pronoun क्या होता है? जब एक वाक्य में हम नाउन के जगह किसी और शब्द को इस्तेमाल करते हैं और वाक्य का अर्थ भी ना बदलें तो उसे हम Pronoun कहते हैं। उदाहरण के तौर पे मैं इस्तेमाल करूंगा वाक्य I am young. दोस्तों, यहां पे मैंने अपने नाम के जगह आई शब्द का इस्तेमाल किया और वाक्य का मतलब भी नहीं बदला, और इसलिए आई को हम Pronoun या सर्वनाम कहेंगे। Pronoun के और भी उदाहरण हैं, जैसे we, he, she, you, it इत्यादि इत्यादि। स्पीक वेल के एडवांस ग्रामर बुक में Pronoun टॉपिक को डिटेल में दिया गया है। मैं चाहूंगा कि आप इसे अच्छे से पढ़ें और, और अच्छे से समझें। दोस्तों, दिए हुए एग्जाम्पल्स में I, you, we, he, she, it, इन्हें हम पर्सनल Pronouns कहते हैं। पर्सनल का मतलब होता है निजी। इन्हें पर्सनल Pronouns इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये तीन किस्म के लोगों के बारे में बात करता है। पहला प्रकार को हम कहते हैं फर्स्ट पर्सन यानी उत्तम पुरुष। ये वो व्यक्ति के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिसने बात की है, जो बात करता है। दूसरा प्रकार है सेकंड पर्सन यानी मध्यम पुरुष, वो व्यक्ति जो बात सुनता है। तीसरा प्रकार है थर्ड पर्सन यानी अन्य पुरुष, ये वो व्यक्ति है जिसके बारे में बात की जा रही हो। तो दोस्तों, अब हम सीखते हैं फर्स्ट पर्सन फॉर्म। जैसे कि मैंने कहा कि इसे और आगे तीन प्रकार में विभाजित किया गया है, नॉमिनेटिव, पॉजेसिव और अक्यूजेटिव में। नॉमिनेटिव में हम आई का इस्तेमाल करते हैं। आई यानी मैं, जो एक वचन रूप है, और इसका अनेक वचन रूप होता है वी यानी हम। उदाहरण के तौर पे I am young, मैं जवान हूं। We are young, हम जवान हैं। इसी के साथ दोस्तों दूसरा प्रकार पॉजेसिव। पॉजेसिव में जो Pronoun इस्तेमाल किए जाते हैं वो है माय और माइन यानी मेरा। ये एक वचन रूप है और इसके अनेक वचन रूप हैं आर और आर्स। उदाहरण के तौर पे मैं कहूंगा this is my house, this house is mine. और जब मैं अनेक वचन रूप इस्तेमाल करूंगा तो मैं कहूंगा this is our house, ये घर हमारा है, this house is ours. तीसरा प्रकार है अक्यूजेटिव। अक्यूजेटिव में इस्तेमाल किए गए शब्द हैं मी, जो एक वचन रूप है, और इसका अनेक वचन रूप है अस। मी का एग्जाम्पल है give this book to me, ये बुक मुझे दे दो। और इसका अनेक वचन रूप होगा give this book to us, ये बुक हमें दे दो। तो अब हम सीखते हैं सेकंड पर्सन।
सेकेंड पर्सन में नॉमिनेटिव हम इस्तेमाल करेंगे यू. ये यू वाक्य के शुरुआत में आता है। यू का मतलब होता है तुम। उदाहरण के तौर पे you are a good man, तुम एक अच्छे इंसान हो। इसके बाद है पजेसिव। पजेसिव में हम इस्तेमाल करते हैं योर या तो फिर योर्स। योर का मतलब होता है तुम्हारा। जैसे दिस इज योर हाउस, ये घर तुम्हारा है। दिस हाउस इज योर्स. और इसके बाद आता है अक्यूजेटिव। अक्यूजेटिव में भी यू का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये यू वाक्य के शुरुआत में नहीं आता, ये वाक्य में कहीं और आता है। उदाहरण के तौर पे why are you so sad, तुम इतने दुखी क्यों हो। थर्ड पर्सन प्रोनाउन में नॉमिनेटिव में हम इस्तेमाल करेंगे ही मैस्कुलिन यानी पुल्लिंग के लिए, she feminine यानी स्त्रीलिंग के लिए और इट न्यूटर जेंडर के लिए। ये एक वचन रूप है और इनका अनेक वचन रूप होगा दे। ही, she, it को हिंदी में हम कहेंगे वह और दे को हिंदी में हम कहेंगे वे। उदाहरण के तौर पे ही इज माय फ्रेंड, वह मेरा दोस्त है। शी इज माय फ्रेंड, वह मेरी दोस्त है। इट इज माय कार, वह मेरी कार है। और अनेक वचन रूप में दे आर माय फ्रेंड्स, वे मेरे दोस्त हैं। अगला है पजेसिव। पजेसिव में हम मैस्कुलिन के लिए इस्तेमाल करेंगे हिज, फेमिनिन के लिए इस्तेमाल करेंगे हर और न्यूटर जेंडर के लिए इस्तेमाल करेंगे इट्स। और इनका अनेक वचन रूप होगा देयर. उदाहरण के तौर पे दिस इज हिज बैग, ये बैग उसकी है। दिस इज हर बैग, ये बैग उसकी है। The horse fell and broke its leg, घोड़ा गिरा और उसकी टांग टूट गई। और अनेक वचन रूपी का उदाहरण है ये घर उनका है, दिस इज देयर हाउस. और आखिर में अक्यूजेटिव। अक्यूजेटिव में मैस्कुलिन के लिए हम इस्तेमाल करेंगे हिम, फेमिनिन के लिए इस्तेमाल करेंगे हर और न्यूटर जेंडर के लिए इस्तेमाल करेंगे इट। और इनका अनेक वचन रूप होगा देम। उदाहरण के तौर पे कॉल हिम, उसे बुलाओ। कॉल हर, उसे बुलाओ। This is your pen, take it away, ये तुम्हारी पेन है, इसे ले जाओ। और अनेक वचन रूप होगा कॉल देम, उन्हें बुलाओ। दोस्तों, जैसा कि पहले मैंने आपसे कहा है कि आई टी इट ये प्रोनाउन हम किसी निर्जीवित वस्तु के लिए इस्तेमाल करते हैं या फिर किसी जानवर के लिए इस्तेमाल करते हैं। और अगर हम किसी बच्चे की बात कर रहे हैं बिना उसका लिंग बताए, तब हम इट का इस्तेमाल करते हैं। उदाहरण के तौर पे इट इज अ कार, ये एक कार है। इट इज अ हॉर्स, ये एक घोड़ा है। इट इज अ बेबी, ये एक बच्चा है। जब कभी भी एक वाक्य में हम आई का इस्तेमाल कर रहे हैं और उसके साथ एक दूसरा प्रोनाउन है, तब वो दूसरा प्रोनाउन वाक्य के शुरुआत में आएगा और आई उसके बाद में आएगा। उदाहरण के तौर पे हम और आप मिलके होमवर्क करेंगे।
I and you will do the homework, ये गलत है। सही वाक्य होगा you and I will do the homework. दूसरा वाक्य, हरि और मैं ये काम करेंगे। I and Hari will do this work, ये गलत है। सही है Hari and I will do this work. तो दोस्तों, आपने देखा ये थे पर्सनल Pronouns. जैसे कि पहले मैंने आपसे कहा है कि पर्सनल Pronouns को तीन हिस्सों में विभाजित किया गया है, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन, जिन्हें आगे और तीन हिस्सों में विभाजित किया गया है, नॉमिनेटिव, पजेसिव, अक्यूजेटिव। अब हम सीखेंगे अगला pronoun, indefinite pronoun. Indefinite pronoun हम तब इस्तेमाल करते हैं जब हमें किसी वस्तु की सही संख्या या सही मात्रा का अनुमान ना हो या हमें किसी खास व्यक्ति के बारे में जानकारी ना हो। उदाहरण के तौर पे some, little, few, nobody, anybody, somebody. और उदाहरण के वाक्य होंगे somebody stole my watch, किसी ने मेरी घड़ी चुरा ली। ऑल वर ड्राउन्ड, सब डूब गए। दोस्तों, इनडेफिनिट Pronouns पे और भी उदाहरण दिए हुए हैं, आपको इसके लिए स्पीक वेल की एडवांस्ड ग्रामर बुक अच्छे से पढ़नी पड़ेगी। अगला pronoun relative pronoun. Relative pronoun में हम इन शब्दों का इस्तेमाल करते हैं जैसे हु, हुज, what, विच इत्यादि इत्यादि। ये Pronoun किसी और नाउन के रिश्ते में एक ही वाक्य में इस्तेमाल किया जाता है। उदाहरण के तौर पे I met Hari, Hari had just returned. ये दो अलग-अलग वाक्य हैं। अब हम इन वाक्यों को जोड़ देंगे रिलेटिव Pronouns का इस्तेमाल करके, तो वाक्य बन जाएगा I met Hari who had just returned. अगला Pronoun है रिफ्लेक्टिव Pronouns. जब किसी वाक्य में किसी नाउन या Pronoun का रिफ्लेक्शन या प्रतिबिंब किसी और Pronoun के साथ होता है तो उसे हम रिफ्लेक्टिव Pronouns कहते हैं। उदाहरण के तौर पे रिफ्लेक्टिव Pronouns होगा माई सेल्फ और वाक्य है I will go myself. Reflective pronoun वाक्य में हमेशा वर्ब यानी क्रियापद के तुरंत बाद आता है। हमारे इस वाक्य में I will go myself, myself जो रिफ्लेक्टिव Pronouns है वो वर्ब यानी क्रियापद गो के तुरंत बाद आता है, जिसे हम रिफ्लेक्टिव Pronouns कहते हैं। और इसी तरह से अगर ये Pronoun किसी और नाउन या किसी और Pronoun के तुरंत बाद आएगा तो उसे हम एम्फैटिक Pronoun कहेंगे। उदाहरण के तौर पे हमारा वाक्य होगा आई माई सेल्फ हर्ड इट, मैंने खुद सुना है।
इस वाक्य में my self pronoun आई के तुरंत बाद आ रहा है और इसलिए my self यहां पे एम्फैटिक Pronoun है। तो दोस्तों, रिफ्लेक्टिव Pronoun और एम्फैटिक Pronoun में अंतर सिर्फ इतना है कि रिफ्लेक्टिव Pronoun वर्ब के तुरंत बाद आता है और एम्फैटिक Pronoun किसी और नाउन या Pronoun के तुरंत बाद आता है। और आखिर में है डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun. जब हम किसी व्यक्ति, किसी जानवर, किसी चीज या किसी जगह के बारे में जिक्र करते हैं और उसके तरफ इशारा करते हैं तो उस वक्त इस्तेमाल किए जाने वाले Pronoun को हम डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun कहते हैं। उदाहरण के तौर पे दिस इज अ मैंगो, ये एक आम है। दैट इज योर बैग, वो तुम्हारा बैग है। यहां पे दिस इज अ मैंगो में दिस डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun है क्योंकि वो मैंगो की तरफ, आम की तरफ इशारा कर रहा है। उसी प्रकार से दैट इज योर बैग, वो तुम्हारा बैग है। इस वाक्य में दैट एक डेमोन्स्ट्रेटिव Pronoun है क्योंकि वो बैग की तरफ इशारा कर रहा है। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले ग्रामर के सेशन में। तब तक के लिए आपका ये ट्रेनर नवीद आपसे विदा लेता है। Until the next time, goodbye and thank you.